14 घंटा ड्यूटी, 14 घंटा ड्यूटी,
इस तरह का पैकेट करना पड़ता है। 14 घंटे ड्यूटी है और
কোনো বন্ধ নেই, কোনো বন্ধ নেই, इस समय बंद नहीं, बंद नहीं, छुट्टी नहीं।
है बंद नहीं होता है, छुट्टी नहीं होती एक भी। बांग्लादेश है,
बांग्लादेश में आ जाए
बहुत काम है। ये दोस्तों देख सकते हैं इस तरह की पैकिंग वगैरह होती है, सामान वगैरह ये भाई लगा रहा है।
नहीं।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों अभी हम चल रहे हैं एक यहाँ का 5 रियाल मॉल है, जहाँ पे हर चीज़ 5 रियाल की मिलती है। तो दोस्तों बहुत बड़ा मॉल है, वहाँ पर भी हमारे दोस्त लोग काम करते हैं। तो वहाँ पर पता करेंगे कितनी सैलरी मिलती है उन वर्करों को। अगर आप इन काम में आएंगे तो कितनी सैलरी मिलेगी हेल्पर की। इसमें आपको लोडिंग अनलोडिंग का भी काम रहता है और सामान लगाने का भी काम रहता है। तो चलिए फटाफट चलते हैं वहाँ पर और आपको दिखाएंगे कैसा, कितना बड़ा शोरूम होता है, कैसे काम होता है, कितनी सैलरी मिलती है। तो बने रहिएगा मेरे ब्लॉग में एंड तक, ठीक है दोस्तों। तो देख सकते हैं हम गाड़ी में बैठे हैं, तो चल रहे हैं वहाँ पर, फिर आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों उससे पहले अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, पहली मर्तबा हमारे चैनल पर आए हैं लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। और दोस्तों आप लोग एक कमेंट करके बताइए आप लोग किस काम में आना चाहते हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलते हैं फटाफट, बने रहिएगा मेरे ब्लॉग में एंड तक, तब आपकी समझ में आएगा। तो फाइनली अभी हम आ चुके हैं। तो अब ये देखिए आइसक्रीम वाला कितना बढ़िया लग रहा है। ये लोग आइसक्रीम वगैरह बेचते हैं इसके अंदर और चिप्स फ्राई वाला बेचते हैं। तो देख सकते हैं कितनी बढ़िया गाड़ी लग रही है इस तरह की। तो दोस्तों अभी हम इसके अंदर चल रहे हैं। ये है 5 रियाल का, यहाँ पे हर चीज़ 5 रियाल की दोस्तों मिलती है। तो देख सकते हैं अंदर चलते हैं और वहीं पर फाइनली हम आ गए। हमें थोड़ा सा सामान भी लेना था, ट्रॉली ले लिया है। तो आप लोग देख सकते हैं इस तरह का यहाँ पर ये मॉल वगैरह है। यहाँ पर आपको तेल, साबुन, शैम्पू हर चीज़ आपको मिल जाएगी। देख सकते हैं ये बॉडी लोशन वगैरह है। यही सब काम रहता है दोस्तों। सामान जो आता है लगाना पड़ता है ऐसे, जो मतलब हर क्वालिटी जो अलग अलग होती है, तेल, साबुन, शैम्पू सबको अलग अलग करके लगाया जाता है। यही सब काम रहता है जैसे वो लोग लगा रहे हैं। देख सकते हैं ये मेरे दोस्त लोग हैं, ये लोग लगा रहे हैं, काम कर रहे हैं। ये देखो दोस्तों ये लोग लगा रहे हैं। ऐसे ही प्लास्टिक के बर्तन वगैरह बिकते हैं यहाँ पर। यही सब सामान रहता है दोस्तों। देख सकते हैं इस तरह का काम वगैरह रहता है। जो माल वगैरह आता है तो ऐसे सब माल जो है लगाना पड़ता है। इस तरह का मॉल है। यहाँ पर कपड़े वगैरह, प्लास्टिक का सामान, कप अप सब कुछ मिल जाएगा।
देख सकते तो दोस्तों इस तरह का ये प्लास्टिक वाला सामान वगैरह यहाँ पर मिलता है। तो दोस्तों हमने पता करा, मतलब सैलरी वगैरह जो रहती है इन लोगों की, नए आदमी को जो है 1500 रियाल मिलते हैं और पुराने आदमी को जो है 1800 रियाल मिलते हैं जो सऊदी रिटर्न है। लेकिन दोस्तों इसमें जो है कम से कम 10वां पास होना चाहिए, थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा होएगा तभी लगेगा, क्योंकि जो है ये बॉक्स वगैरह होते हैं, जैसे ये बॉक्स वगैरह है इस पर नाम लिखा हुआ है तो ये मतलब पढ़ के लगाना पड़ते हैं। और इसमें लोडिंग अनलोडिंग का भी काम रहता है, जैसे माल जो आता है ट्रकों में उसको उतारना भी पड़ता है। तो थोड़ा मेहनत का काम है, लेकिन ड्यूटी इसमें 10 घंटे ड्यूटी रहती है, 10 से 12 घंटे ड्यूटी टाइमिंग थोड़ी ज़्यादा है। तो इस तरह का जो है मॉल वगैरह रहते हैं, आप लोग देख सकते हैं। ये मॉल जैसे ये रह के खाली हैं, ये साफ़ सफाई करके रमज़ान की वजह से जो है लग रही हैं, यहाँ पे माल लगेगा, देख सकते हैं ये खाली रह के हैं तो इसमें माल जो है ये लोग लगाएंगे। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों बाहर का इस तरह का लोकेशन है। और जो लोग आइसक्रीम जो लोग दोस्तों बेचते हैं, ये लोग आज़ाद वीज़े पे काम करते हैं। जैसे आज़ाद वीज़ा होता है तो उसके बाद में जो है ये लोग एक गाड़ी ऐसे कफिल बना के दे देता है और जो लोग जो है आइसक्रीम वगैरह जो है बेचते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं आइसक्रीम का काम भी कितना बढ़िया है, कितना बढ़िया लग रही है आइसक्रीम। इस तरह का जो होता है आइसक्रीम वगैरह जो लोग बेचते हैं। तो दोस्तों अभी हम डाल लेते हैं हवा, मेरी गाड़ी में जो है पंचर है मेरे ख्याल से, तो हवा निकल जाती है यहाँ पर देख सकते हैं। तो हवा डाल लेते हैं यहाँ पर दोस्तों। हवा जो होती है फ्री में डलती है, कोई पैसा नहीं पड़ता है, लेकिन खुद डालना हवा हमने डाली है, इसमें टायर में 40 हवा पड़ी है।
तो दोस्तों पड़ती है,
तो इस तरह का वर्कशॉप है, आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे पेट्रोल पंप वगैरह भी है, देख सकते हैं। यहाँ पे हवा जो होती है दोस्तों फ्री में पड़ती है, कोई पैसा नहीं, कुछ नहीं। ये दोस्तों देखिए इस तरह की मार्केट रहती है, देख सकते हैं। प्लास्टिक का सारा सामान यहाँ पर जो है आपको मिल जाएगा, हर तरह का सामान। इसमें ड्यूटी टाइमिंग दोस्तों ज़्यादा रहती है, 12 घंटे कम से कम ड्यूटी रहती है। और खाना वगैरह भी नहीं मिलता है। नए आदमी को 1500 और पुराने आदमी को जो सऊदी रिटर्न है 1800 रियाल मिलते हैं। ये देखो दोस्तों ये सारे प्लास्टिक का सामान लगा हुआ है।
देख सकते हैं।
ये सब वाला है,
अयो ऐसा वाला
लेकिन गिरेगा तो नहीं, उतार दो ये। ये देखो दोस्तों इस तरह की पैकिंग वगैरह होती है। ये भाई उतार रहा है। कितने ml का ये?
750।
750।
अयो
और एक तमम्मी है
800 بلاستيك ما يجي، لا يجي 1000 750 بعد 1000.
मैं जी दो पीस निकाल दो, ये दो पीस, एक और एक और।
ايوه
हाँ और रमज़ान की वजह से सब सामान लग रहा है इसमें दोस्तों।
1 किलो 1 किलो सेम प्राइस।
हैं हाँ, कितनी तनख्वाह मिलती है? तनख्वाह कितनी है?
कौन सा
हाँ सैलरी,
नहीं मालूम है आपका, क्या पता है।
सैलरी सैलरी मालूम, सैलरी हाँ मालूम, तनख्वाह रातिब।
सेल वला सेल रातिब हाँ 1400
हाँ 1400। खाना मिलता नहीं?
खाना मिलता है।
मिलता है, 1400 खाना मिलता है दोस्तों। इस तरह का पैकेट करना पड़ता है।
14 घंटा ड्यूटी, 14 घंटा ड्यूटी,
14 घंटे ड्यूटी है और
কোনো বন্ধ নেই, কোনো বন্ধ নেই, इस समय बंद नहीं, बंद नहीं, छुट्टी नहीं।
है बंद नहीं होता है, छुट्टी नहीं होती एक भी। बांग्लादेश है,
बांग्लादेश में आ जाए
बहुत काम है ये दोस्तों।
नहीं
देख सकते हैं इस तरह की पैकिंग वगैरह होती है, सामान वगैरह ये भाई लगा रहे हैं। 1400 तनख्वाह बता रहा है, 14 घंटे ड्यूटी है। ड्यूटी टाइमिंग इसमें बहुत ज़्यादा है, छुट्टी भी नहीं है, खाना मिल जाता है।
ड्यूटी टाइम
चलो ये बढ़िया है, खाना मिल जाता है।
खाना मिल जाए
तो दोस्तों इस तरह का देख सकते हैं मार्केट वगैरह होती है। ये भाई बांग्लादेश के हैं। कितने साल से कर रहा है काम?
दूसरा
2 साल से। 2 साल से दोस्तों कर रहा है काम ये। तो यही सब काम करना पड़ता है इस काम में दोस्तों। अगर आप लोग आना चाहते हैं, लेकिन ड्यूटी इसमें बहुत ज़्यादा रहती है, कोई मत आना, बाकी आपकी मर्ज़ी है। 1400 सैलरी और 14 घंटे ड्यूटी है, लेकिन बस इसमें ये बढ़िया है, खाना मिल जाता है। हाँ दोस्तों, अगर कोई भी आना चाहता है तो देख लो इस काम में कितनी सैलरी है और कितने घंटे ड्यूटी है। तो यही सब काम रहता है, ये सब सामान लगाना पड़ता है। ये देखो कुकर वगैरह भी रखे हुए हैं यहाँ पर। ये देखो, ये तो लोडिंग लोडिंग का काम भी रहता है, यही सब काम रहता है दोस्तों। लेकिन इसमें ड्यूटी टाइमिंग हमने बोला था पहले ही, ड्यूटी टाइमिंग बहुत रहती है। ये इतनी बड़ी मार्केट है।
तो दोस्तों फाइनली आप लोगों ने देखा वेयर हाउस जो होते हैं, गोदाम जिसको बोलते हैं, तो उसमें काम कैसे होता है, कैसे सामान लगाया जाता है, पूरा हमने आपको दिखाया है। और दोस्तों इसमें जो है ड्यूटी टाइमिंग थोड़ी ज़्यादा रहती है, 13-14 घंटे ड्यूटी रहती है। लेकिन इसमें एक प्लस पॉइंट ये है, इसमें खाना वगैरह मिलता है। जिसमें 10-11 घंटे ड्यूटी रहती है तो उसमें खाना वगैरह नहीं मिलता है। लेकिन इस जो है ड्यूटी थोड़ी ज़्यादा है दोस्तों, तो इसमें खाना वगैरह मिल जाता है, लेकिन इसमें छुट्टी वगैरह नहीं मिलती है। वेयर हाउस जो होते हैं सब जगह नहीं होता है, कहीं कहीं छुट्टी मिलती भी है हफ्ते में। लेकिन जहां हमने आपको दिखाया है तो जो वर्कर जो काम करता है मेरा दोस्त, उसने जो बताया है दोस्तों, इसमें छुट्टी नहीं मिलती है, लेकिन 14 घंटे ड्यूटी, खाना वगैरह सब मिलता है।
ठीक है दोस्तों, तो आपको हमारा ब्लॉग कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो प्लस जो है हमारे <laughs> चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, पहली मरतबा हमारे चैनल पर आए हैं, और लाइक कर दीजिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा और एक कमेंट करके बताइए आप लोग किस जॉब में आना चाहते हैं, तो दोस्तों हम उसी के ऊपर ब्लॉग बनाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं इसी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। आप लोग अपना ख्याल रखना और हमारे जो है लाइक करके ज़रूर जाना, अच्छा लगा है तो।